हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम कक्षा चार पर्यावरण अध्ययन का संपूर्ण गृह कार्य हल करेंगे। दिनांक 29 दिसंबर 2020 को आप जो गृह कार्य करेंगे उसमें।
विषय पौधे, प्रश्न एक, प्राकृतिक खाद कैसे बनती है? तो बच्चों, यहाँ पर आपको प्राकृतिक खाद कैसे बनती है उसके बारे में लिखना है। तो यहाँ हम लिखेंगे, प्राकृतिक खाद बनाने के लिए गड्ढा खोदें जो तीन फुट लंबा व तीन फुट चौड़ा होना चाहिए। गड्ढे में पहले चारों तरफ पानी का छिड़काव करें, उसे नम कर लें और उसमें पत्ते, पौधे, रसोई व घर का अन्य गलने योग्य कचरा 30 सेंटीमीटर ऊंचाई तक भर दें। इस पर एक तह गोबर की लगाकर पुनः पानी का छिड़काव करके कूड़ा कचरा पत्ते आदि से भर दें और इसे पाँव से दबा दें तथा पर्याप्त पानी डालकर इसे मिट्टी से अच्छी तरह से बंद कर दें। तीन चार महीने में प्राकृतिक खाद तैयार हो जाएगी और घर के कूड़े कचरे का सदुपयोग भी हो जाएगा। बस उसमें बीच-बीच में पानी डालते रहें। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न दो, उपकरण को पहचानिए व नाम बताइए। तो बच्चों, यहाँ हमने बसवा के खेत में इस उपकरण के बारे में पढ़ा था। आपने सही पहचाना, इस उपकरण का नाम है कुरीगे। तो यहाँ हम लिखेंगे कुरीगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आपकी वर्कशीट में अब यहाँ पर गतिविधि दी गई है। पहली, एक पुरानी प्लास्टिक की बोतल का उपयोग पौधे लगाने के लिए कीजिए। तो बच्चों, आपको कोई भी एक पुरानी प्लास्टिक की बोतल लेनी है, उस पर ढक्कन लगाना है और चित्र में दिखाए गए तरीके के अनुसार पौधा लगाना है। आप घर पर रखी किसी भी खाली बोतल में इस प्रकार पौधा लगाने का प्रयास करेंगे। चलिए दूसरी एक्टिविटी करते हैं। पेड़ हमारे सबसे अच्छे दोस्त हैं। पेड़ों के विषय में एक कविता या गाना याद करके सुनाइए। तो बच्चों, यहाँ पर आपको पेड़ों के विषय में कोई भी एक कविता या गाना याद करके अपने अध्यापक को सुनाना है। आपकी सुविधा के लिए मैंने यहाँ पर पेड़ों के लिए एक छोटी सी कविता लिखी है, जो कि इस प्रकार है। हम उन्हें पानी दें और वो सारी धरती महकाएं, आओ मिलकर पेड़ लगाएं, अपने सच्चे दोस्त बनाएं। प्रदूषित पर्यावरण को फिर से वो पवित्र बनाएं, आओ मिलकर पेड़ लगाएं, अपने सच्चे दोस्त बनाएं।
इसी प्रकार आप भी कोई छोटी सी कविता या गाना तैयार कर सकते हैं और अपने अध्यापक को सुना सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। 2 जनवरी 2021 को जो गृह कार्य आप करेंगे उसमें विषय पानी, प्रश्न एक, प्रदूषित पानी पीने से हमें क्या बीमारियाँ हो सकती हैं? तो यहाँ पर आपको प्रदूषित पानी पीने से होने वाली बीमारियों के नाम लिखने हैं। आपकी सुविधा के लिए मैं यहाँ लिख रहा हूँ, प्रदूषित पानी पीने से हमें पेट दर्द, पीलिया, आंत्रज्वर जिसे टाइफाइड भी कहते हैं, दस्त, हैजा आदि बीमारियाँ हो सकती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न दो, जब हमें दस्त लगे तो हमें क्या करना चाहिए? तो आपको यहाँ बताना है कि जब हमें दस्त लग जाएं तो हमें क्या करना चाहिए ताकि वो हानिकारक ना बन सकें।
तो यहाँ हम लिखेंगे दस्त लगने पर हमें पहला ओ आर एस का पानी पीना चाहिए, दूसरा दही खिचड़ी खाना चाहिए, तीसरा केला खाना चाहिए, चौथा शौचालय की व हाथों की साफ सफाई रखनी चाहिए, पांचवा हल्का भोजन खाना चाहिए, छठा यदि दस्त ज़्यादा हो तो डॉक्टर के पास जाना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं।
गतिविधि प्रश्न एक, पानी का हमारे जीवन में क्या उपयोग है? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं छह बादल दिए गए हैं। तो इन छह बादलों में आपको पानी के उपयोग लिखने हैं, क्योंकि बीच में क्या लिखा है, पानी के उपयोग, और उसके बाद एक छह बादल हैं जो इससे कनेक्ट हैं। तो आपको पानी के उपयोग इन बादलों में लिखने हैं। तो यहाँ हम लिखेंगे पानी के उपयोग, पहला पीने के लिए, दूसरा खाना बनाने के लिए, तीसरा नहाने के लिए, चौथा कपड़े बर्तन आदि धोने के लिए, पांचवा सफाई के लिए, छठा पेड़ पौधों के लिए, सातवां सिंचाई के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। जल संरक्षण विषय पर एक कविता लिखिए अथवा गीत सुनाइए। तो आपको जल संरक्षण के विषय पर एक कविता लिखनी है या फिर गीत सुनाकर रिकॉर्ड करना है और अपने अध्यापक को भेजना है। आपकी सुविधा के लिए जल संरक्षण पर मैंने यहाँ पर एक कविता लिखी है। जल है जीवन का आधार, जल को ना फेंको बेकार, जल से ही सब जीवन पाते, जल बिन जीवित ना रह पाते, जल को क्यों फिर व्यर्थ बहाते, बात सरल सी समझ ना पाते। तो बच्चों, आप भी इसी प्रकार जल संरक्षण के ऊपर कोई भी एक कविता या गीत लिख सकते हैं और उसे रिकॉर्ड करके अपने अध्यापक को भेज सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। 6 जनवरी 2021 को जो आप गृह कार्य करेंगे उसमें प्रश्न एक, विभिन्न प्रकार के परिवारों के नाम बताइए। तो यहाँ पर आपको विभिन्न प्रकार के परिवारों के नाम लिखने हैं। तो इसका उत्तर लिखेंगे, पहला एकल परिवार जिसमें माता पिता और बच्चे रहते हैं। दूसरा संयुक्त परिवार, दादा दादी, चाचा चाची, ताऊ ताई और उनके बच्चे रहते हैं। बच्चों, मुख्यतः तो दो प्रकार के ही परिवार होते हैं। इसके अलावा आप लिख सकते हैं पितृसत्तात्मक परिवार, जहाँ पर पिता घर का मुखिया होते हैं और सारे फैसले स्वयं लेते हैं। इसके बाद लिखेंगे मातृसत्तात्मक परिवार, जहाँ पर माता अर्थात महिला परिवार की मुखिया होती है और सभी फैसले वही लेती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न दो, आप अपने घर के कामों में अपने परिवार की किस प्रकार मदद करते हैं? तो इसका उत्तर बच्चों आप स्वयं लिखेंगे कि आप अपने घर में परिवार की किस प्रकार से मदद करते हैं। आपकी सुविधा के लिए मैं यहाँ लिख रहा हूँ, पहला, घर की सफाई में मदद करके, दूसरा, अपने खिलौनों को सही जगह रखकर, तीसरा, कपड़ों को तह लगाकर, चौथा, अपने स्कूल बैग तथा कापी किताबों को सही तरह लगाकर, पांचवा, छोटे भाई बहनों का ध्यान रखकर, छठा, पौधों को पानी देकर। आप इनके अलावा भी अन्य चीज़ें लिख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। गतिविधि पहला, अपने दादा दादी या अपने माता पिता से पूछिए। क, उन्हें क्या खाना पसंद है? बच्चों, इन प्रश्नों के उत्तर आप अपने दादा दादी या माता पिता की पसंद के अनुसार देंगे। मैं यहाँ पर अपने दादाजी की पसंद के अनुसार उत्तर लिख रहा हूँ। मेरे दादा को कढ़ी चावल बहुत पसंद है। ख, उन्हें कौन सा फल पसंद है? तो मैं यहाँ लिखूँगा केला। ग, उनकी पसंदीदा जगह कौन सी है? तो यहाँ लिखूँगा मथुरा। घ, वे सबसे ज़्यादा खुश कब होते हैं? तो इसका उत्तर लिखूँगा जब सारा परिवार इकट्ठा होता है। तो बच्चों, यहाँ पर उत्तर आप अपने दादा दादी या माता पिता की पसंद के हिसाब से देंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अपने परिवार वृक्ष का चित्र बनाइए। तो बच्चों, यहाँ पर आपको अपने परिवार का वृक्ष बनाना है। आपकी सुविधा के लिए मैंने यहाँ पर अपने परिवार का वृक्ष लगा दिया है। इसे देखकर आप भी अपने परिवार का वृक्ष बना सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। 11 जनवरी 2021 को आप जो गृह कार्य करेंगे उसका विषय भोजन। प्रश्न एक, क्या आप भोजन करने से पहले अपने इष्ट, आराध्य और अपने माता-पिता का आभार प्रकट करते हैं?
तो इसका उत्तर लिखेंगे, हाँ, मैं भोजन करने से पहले अपने इष्ट, आराध्य और अपने माता-पिता का आभार प्रकट करता हूँ। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न दो, उन खाद्य पदार्थों के नाम लिखिए जो हमारे शरीर में बीमारियों के खिलाफ प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाते हैं। तो यहाँ पर हमें उन खाद्य पदार्थों के नाम लिखने हैं जो हमारी रोग प्रतिरोधक बीमारियों के खिलाफ प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाते हैं। तो यहाँ हम लिखेंगे फल और सब्जियाँ। बच्चों, फल और सब्जियाँ खाने से इम्यूनिटी बढ़ती है, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। गतिविधि पहला, ऐसी तीन सब्जियों के चित्र बनाइए व नाम लिखिए जो सिर्फ गर्मियों और सिर्फ सर्दियों में मिलती है। तो बच्चों, गर्मियों में मिलने वाली सब्जियां होती हैं भिंडी, घिया, टिंडा, तोरई, बैंगन। और सर्दियों में मिलने वाली सब्जियां होती हैं गाजर, मटर, शलगम, गोभी, मूली इत्यादि। आपकी सुविधा के लिए मैंने इन सब्जियों के चित्र यहाँ पर लगा दिए हैं, जिन्हें देखकर आप आसानी से चित्र बना सकेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। गतिविधि दो, दो ऐसे खाद्य पदार्थों के नाम लिखिए व चित्र बनाइए। तो यहाँ पर हमें दो दो खाद्य पदार्थों के नाम लिखने हैं और चित्र बनाने हैं। क, ऊर्जा देने वाले खाद्य पदार्थ। तो बच्चों, ऊर्जा देने वाले खाद्य पदार्थ होते हैं कार्बोहाइड्रेट एवं वसायुक्त खाद्य पदार्थ। आपकी सुविधा के लिए मैंने इनके चित्र लगा दिए हैं।
ख, शरीर बनाने वाले खाद्य पदार्थ। तो शरीर बनाने के लिए हमें प्रोटीन युक्त भोजन खाद्य पदार्थ की आवश्यकता होती है। आपकी सुविधा के लिए मैंने इनके चित्र लगा दिए हैं। ग, बीमारियों से बचाव करने वाले खाद्य पदार्थ। तो बीमारी से बचाव करने वाले खाद्य पदार्थ कौन से होते हैं? वेरी गुड, आपने सही कहा, फल व सब्जियां। तो फल व सब्जियां जो होती हैं वह बीमारियों से बचाव करने वाले खाद्य पदार्थ होते हैं। आपकी सुविधा के लिए मैंने इनके चित्र लगा दिए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। दिनांक 14 जनवरी 2021 वीरवार को आप जो गृह कार्य हल करेंगे उसमें विषय कोरोना। प्रश्न एक, वायु प्रदूषण के क्या कारण हैं? तो इसका उत्तर लिखेंगे, वायु प्रदूषण के निम्नलिखित कारण हैं। पहला, कारखानों से निकलने वाला धुआं। दूसरा, वाहनों से निकलने वाला धुआं। तीसरा, सूखे पत्तों को जलाने से निकलने वाला धुआं। चौथा, जंगल में लगी आग के कारण होने वाला धुआं। पांचवा, भवन निर्माण कार्य। छठा, ताप विद्युत गृह। बच्चों, ताप विद्युत गृह जिसे इंग्लिश में थर्मल पावर स्टेशन कहते हैं, इनमें बिजली बनाने के लिए कोयला, तेल, गैस इत्यादि ईंधन के रूप में प्रयोग किए जाते हैं, जिनसे वायु प्रदूषण फैलता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न दो, पौधे किस प्रकार से वायु प्रदूषण कम करने में मदद करते हैं? तो इसका उत्तर लिखेंगे, पौधे वातावरण में ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ाते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को अवशोषित करते हैं। ये वातावरण का प्रदूषण कम करते हैं। कुछ पौधे तो कमरे के अंदर भी रखे जाते हैं, जो कि घर के अंदर के प्रदूषण को कम करने में सहायता करते हैं और ऑक्सीजन तथा स्वच्छ वायु को बढ़ाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं।
गतिविधि, यहाँ पर गतिविधि दी गई है। पहली, अपने परिवार के सदस्यों से बातचीत कीजिए और ऊपर दी गई तालिका में लिखें कि वे कोरोना से संबंधित इन सब नियमों का पालन करते हैं या नहीं। कम से कम पाँच लिखने हैं। तो बच्चों, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक तालिका दी गई है और ऊपर चित्र में कोरोना से बचाव के लिए कुछ नियम दिखाए गए हैं, जैसे बार-बार साबुन से हाथ धोना, मास्क पहनना, सामाजिक दूरी इत्यादि। तो यहाँ जो तालिका दी गई है इसमें आप क्रम संख्या एक, दो, तीन, चार, पाँच लिखेंगे, परिवार के सदस्यों के नाम लिखेंगे, रिश्ता लिखेंगे, मास्क पहनते हैं हाँ या नहीं लिखेंगे, हाथ धोते हैं हाँ या नहीं लिखेंगे, सामाजिक दूरी हाँ या नहीं लिखेंगे। आपकी सुविधा के लिए मैं यहाँ पर दी गई तालिका को इस प्रकार भर रहा हूँ। क्रम संख्या एक, परिवार के सदस्यों का नाम राम, रिश्ता पिताजी, मास्क पहनते हैं हाँ, हाथ धोते हैं हाँ, सामाजिक दूरी हाँ। क्रम संख्या दो, परिवार के सदस्य का नाम जानकी, रिश्ता माताजी, मास्क पहनते हैं हाँ, हाथ धोते हैं हाँ, सामाजिक दूरी हाँ। क्रम संख्या तीन, नरेश चाचा, मास्क पहनते हैं हाँ, हाथ धोते हैं हाँ, सामाजिक दूरी हाँ। क्रम संख्या चार, परिवार के सदस्य का नाम मोहन, रिश्ता भाई, मास्क पहनते हैं हाँ, हाथ धोते हैं हाँ, सामाजिक दूरी हाँ। क्रम संख्या पाँच, कविता, रिश्ता बहन, मास्क पहनते हैं हाँ, हाथ धोते हैं हाँ, सामाजिक दूरी हाँ। तो बच्चों, आप भी अपने घर के परिवार के सदस्यों के नाम यहाँ पर लिखेंगे, उनका रिश्ता लिखेंगे और इस तालिका को पूरा करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरी गतिविधि में कोरोना योद्धाओं के लिए एक धन्यवाद कार्ड बनाइए। तो यहाँ पर आपको कोरोना योद्धाओं के लिए एक धन्यवाद कार्ड बनाना है। आपकी सुविधा के लिए मैंने यहाँ पर कुछ कार्ड की पिक्चर लगा दी है, जिन्हें देखकर आप आसानी से कार्ड बना सकेंगे।
तो बच्चों, आपका शीतकालीन अवकाश गृह कार्य यहाँ समाप्त होता है। आपको यह वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। अन्य विषयों पर बने हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहिए हमारा channel knowledge kingdom. Thank you.